इस समय हम Surat में हैं। यहाँ पर जो काम हम आपको दिखा रहे हैं वो Bullet Train प्रोजेक्ट का काम है। यहाँ एक खास जगह पर हम आपको लेकर आए हैं, क्योंकि यह जगह, जिस जगह पर मैं खड़ा हूँ, ये पास में ही National Highway 53 जाता है। National Highway 53 की अगर हम बात करें तो मुंबई से हजीरा की ओर ये हाईवे ले जाता है। और यहाँ पर एक खास काम हम आपको दिखाने के लिए लाए हैं और यहाँ जो आपको यह ऊपर पुल दिखा रहे हैं, यह Bullet Train के लिए बनाया गया है। और इस पर और ज़्यादा बातचीत करने के लिए हमारे प-, साथ यहाँ के सीपीएम हैं सत्यप्रकाश मित्तल जी। आइए सीधा उन्हीं से बात करते हैं। सत्यप्रकाश जी, ये जो bridge है, Steel Bridge जिसको आप दिखा रहे हैं, ये किस तरीके से खास हो जाता है?
इसमें, अ, Steel Bridge जो ये Bullet Train का हमने बनाया, अगर आप देखें इसमें सेफ्टी, क्वालिटी और डिजाइनिंग और, और इसका बड़ा ही कॉम्बिनेशन बनाया गया है कि जापानीज़, अ, टीम के द्वारा, एक्सपर्ट के द्वारा इसका डिजाइनिंग किया गया। और इसका जो फैब्रिकेशन है स्टील का वो मेक इन इंडिया, इंडिया में ही कराया गया। टोटल फैब्रिकेशन का काम इंडिया का है। और ये फैब्रिकेशन हापुड़ में दिल्ली के पास एक, अ, फर्म थी, वहाँ से इसको ट्रांसपोर्ट किया गया। साइट पर लाने के बाद इसका फैब-, अ, इसका इरेक्शन किया गया और इरेक्शन करने के बाद इसको, अ, लॉन्च किया गया। इसमें तीन चार स्पेशल फीचर्स हैं इस bridge के अंदर। पहला यह है कि bridge के जो मेंबर्स की जो फास्टनिंग है वो यहाँ रेलवेज़ में पहली बार यूज़ में ली गई है, जिसके अंदर उसको हम T T H S B method कहते हैं। और उस fastening that is more reliable, more efficient, क्योंकि कोई भी bridge का अगर कोई भी, अ, प्रॉब्लम होती है या bridge का कोई कोलैप्स होता है, कुछ भी होता है, तो फास्टनिंग का रोल बहुत महत्वपूर्ण होता है। तो इस चीज़ को बहुत ध्यान में रख के लेटेस्ट टेक्नोलॉजी जो कि Railway में फर्स्ट टाइम है वो हम यहाँ यूज़ में ले रहे हैं।
अच्छा, ये स्टील गर्डर bridge है और यहाँ हाई स्पीड ट्रेन निकलेगी, तो इसमें जब तेज रफ्तार ट्रेन चलेगी तो उसके लिहाज से क्या-क्या चीज़ें ध्यान रखी गई हैं?
तेज़ रफ्तार जो ट्रेन निकलेगी उसके इला-, इसके हिसाब से ये है कि इसके अंदर जो बोल्ट है, जो मैंने आपको कहा टी टी एच एस बी, वो बेस्ट टाइप का यूज़ में लिया है, जिससे आपकी फास्टनिंग हमेशा इंटैक्ट रहे, कभी भी लूज़ ना हो। दूसरा इसमें यह है कि बाकी के जो ल-, नट बोल्ट जो आप लगाए गए हैं, जो मेंबर्स को और दूसरे को एक दूसरे से कनेक्ट करते हैं, तो वो भी लॉक नट टाइप है। वो एक, एक बार आपने उसको टाइट कर दिया, लॉक कर दिया, it will never be loosen. तो क्योंकि फ-, जब आप गा-, अ, ट्रेन इस पर से दौड़ेगी तो because of, a, vibration ये जितनी फास्टनिंग उसके लूज होने के चांस होते हैं, तो उस चीज़ को टोटली अवॉइड किया गया है। और दूसरा यह है कि इसके अंदर हमने ड्रेनेज अरेंजमेंट बहुत परफेक्ट किया गया है कि आपकी पूरे डेक्ट के ऊपर कहीं भी अगर बारिश के अंदर पानी आता है तो पूरा का पूरा पानी कलेक्ट होके रोड पे भी नहीं गिरेगा और वो पियर के थ्रू हमारा पूरा एक अरेंजमेंट है, उसके थ्रू पानी चला जाएगा।
अच्छा, भूकंप के लिहाज से इसमें क्या किया गया है?
भूकंप के लिहाज से इसको इसके अंदर जो पियर कैप है इसके अंदर सीजमिक स्टॉपर्स लगाए लगाए हुए हैं कि अगर भूकंप अगर आता भी है तो अर्थ से जो आपके सीजमिक फोर्स है जो आपके पियर पियर कैप के थ्रू जाएंगे तो उनको वो एब्जॉर्ब कर लेगा और आपके गर्डर में उसको ट्रांसपोर्ट नहीं होने देगा।
सर, एक और चीज़ यहाँ पर बनती है, क्योंकि जब हम देखते हैं तो National Highway है, चलता हुआ National Highway है, इसके ऊपर ये भारी भरकम स्ट्रक्चर आप इस्टेब्लिश कर रहे हैं, तो इसमें क्या-क्या प्रिकॉशंस रखें आपने?
इसमें आपने अच्छा प्रश्न किया। इसमें ये था कि जब National Highway पे ट्रैफिक आप देख सकते हैं कि कंटिन्यूस ट्रैफिक मूव होता है, तो हमने इस चीज़ का ध्यान रखा कि ड्यूरिंग लॉन्चिंग किसी टाइप का कोई अनयूजुअल किसी के साथ कोई घटना ना घटे, तो हमने लोकल एडमिनिस्ट्रेशन के साथ, traffic department, police traffic department के साथ कोऑर्डिनेट करते हुए ट्रैफिक को हमने ये प्लान किया कि ट्रैफिक को बंद किया जाए, क्योंकि कोई भी पार्ट अगर ऊपर से गिरता है तो it will be very fatal for the passenger. तो फिर ये एक सर्वे, इसमें एक पूरा डाटा निकाला गया। डेटा से ये निकाला कि मैक्सिमम ट्रैफिक जो है वो हॉलीडे के दिन, संडे के दिन सबसे कम रहता है, नाइट में और भी कम रहता है। तो हमने ब्लॉक भी, जो हाईवे का ब्लॉक है वो नाइट में प्लान किया और वो हॉलीडे के दिन प्लान किया, जिससे मिनिमम आपको इनकन्वीनियंस रोड यूजर को हो। और उसके बाद भी हमने डाइवर्टेड रूट प्लान किया, जिससे अगर कोई ट्रैफिक आता भी है तो डाइवर्टेड रूट से वो अपना ट्रैफिक पास हो जाए।
सर, आखिरी सवाल है कि इसके वजन की अगर हम बात करें तो कितना वजन है और क्या-क्या स्पेसिफिकेशंस हैं?
इसका जो मेन गर्डर है, जो आपका जो गर्डर जिसके ऊपर से ट्रेन जाएगा, उसका वजन 700 मैट्रिक टन का वजन है। और इसके बाद इसको खींचने के लिए जो एक अरेंजमेंट होता है जिसके हम लॉन्चिंग नोज बोलते हैं, उसका वेट 250 मैट्रिक टन है। तो टोटल 950 मैट्रिक टन का टोटल ये वेट है जो आप ऊपर देख रहे हैं। अभी बाकी का लॉन्चिंग नोज का डिसमेंटलिंग का काम आपके पीछे वो चल रहा है, वो एक दो दिन में ख़त्म भी हो जाएगा।
सर, लंबाई कितनी?
टोटल लंबाई जो bridge का है मेन गर्डर का वो 70 मीटर है और लॉन्चिंग नोज का लंबाई जो है वो 38 मीटर है। तो टोटल 70 प्लस 38, 108 मीटर को टोटल हमने पुल किया था। अब बाकी जब बच जाएगा वो 70 मीटर का स्पान बच जाएगा।
आपका ढेर सारा धन्यवाद।
Thank you.
तो यहाँ पर आपको हम Bullet Train का काम दिखाने के लिए लाए हैं। इस तरीके के कई स्ट्रेच हैं जहाँ पर इस तरीके का काम चल रहा है और यह ये खास पुल हम इसलिए दिखा रहे हैं क्योंकि यहाँ पर लगातार ट्रैफिक चलता रहता है और ऊपर काम होता रहता है और इसमें अगर ज़रूरत पड़ती है तो ट्रैफिक को रोका जाता है, नहीं ज़रूरत है तो ट्रैफिक क्रॉस करता रहता है। और यहाँ एक और चीज़ हम आपको बता दें, अभी यह पुल डाला जा रहा है, इसके ऊपर ट्रैक बिछाया जाएगा और उसके बाद टेस्टिंग का काम शुरू होगा। अभी हालांकि इसमें काफ़ी वक्त है, लेकिन यहाँ काम ज़बरदस्त तरीके से किया जा रहा है। Gujarat के Surat से मैं आपको दिखा रहा हूँ ये दृश्य और यहाँ पास में ही भाटिया टोल प्लाजा पड़ता है, उसी के पास की ये जगह है। कैमरामैन शकील अहमद के साथ सिद्धार्थ, NewsStation, Surat.